गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आज daily current affairs की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 17 नवंबर से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी इवेंट्स हैं जो हमारे EXAM के लिए इंपॉर्टेंट है, हम उन्हें के करके यहाँ डिस्कस करेंगे। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में हमारा सबसे पहला प्रश्न है, भारत ने किस देश के साथ संसदीय मैत्री संघ को पुनर्जीवित किया है? नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि श्रीलंका के साथ भारत ने संसदीय मैत्री संघ को पुनर्जीवित किया है। आइए थोड़ा सा इसके बारे में समझते हैं। भारत और श्रीलंका ने अपने संसदीय मैत्री संघ पार्लियामेंट फ्रेंडशिप एसोसिएशन को पुनर्जीवित किया है, जिसके लिए मंत्री चमल राजपक्षे को इसके अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। ये नाम ध्यान रखिएगा, जो संसदीय मैत्री संघ के लिए जो मंत्री चुना गया है उनका नाम है चन-, चमल राजपक्षे। ठीक है, ये अध्यक्ष के रूप में कार्य करेंगे। इसे वर्तमान संसद के लिए पुनर्जीवित किया गया है, जिसे कि अगस्त 2020 में चुनी गई थी। ठीक है, तो जो हमारी जो वर्तमान संसद है, जो दूसरा कार्यकाल मोदी जी का स्टार्ट हुआ अगस्त 2020 में, उसी के दौरान इसको पुनर्जीवित किया गया। और यहाँ पे जो मैत्री संघ की स्थापना जो की गई है वो श्रीलंका की नौवीं संसद के लिए किया गया था। ठीक है, पुनरुद्धार कार्यक्रम में देखा जाए तो श्रीलंका के विदेश मंत्री जेएल पेरिस ने भारत और श्रीलंका के बीच करीबी सभ्यतागत संबंधों का उल्लेख किया है। और इसी में देखा जाए तो 11 नवंबर 2021 को भारत से उर्वरक खरीदने के निर्णय लेने के बाद श्रीलंका ने भारत, अ, श्रीलंका संसदीय मैत्री समूह का गठन किया है। और ये हम लोगों ने पहले भी चर्चा किया था, जो भारत से उर्वरक खरीदने का जो निर्णय लिया था श्रीलंका ने, इसके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया था। और बाकी ये जो स्थापना हुआ है संसदीय मैत्री संघ का, ये जो सहयोग है ये संसदीय आदान प्रदान को क्या करेगा, पुनर्जीवित करने और साथ ही साथ दोनों देशों के बीच जो द्विपक्षीय संबंध है उनको मजबूत करने में काफ़ी ज़्यादा ही क्या करेगा, मदद करेगा। और ये काफ़ी ज़्यादा आवश्यक भी है भारत के लिए। ठीक है, जिस तरीके से चाइना का हस्तक्षेप इन देशों में बढ़ रहा है वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा चुनौती होगा, तो इन देशों के साथ संबंध मजबूत करना भारत के लिए काफ़ी पक्ष में होगा। ठीक है, आइए श्रीलंका की बात कर रहे हैं तो श्रीलंका के बारे में देख लेते हैं। फ्रेंड ये है श्रीलंका का मैप आपके सामने खुला हुआ है। श्रीलंका जिसकी राजधानी फ्रेंड देखिए यहाँ पे स्थित है, इसके पश्चिमी तट पे, जो कि अभी वर्तमान में जो इसकी राजधानी वो है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। ठीक है, ये जैसा कि आप देख रहे हैं, पहले इसकी जो राजधानी थी वो कोलंबो थी और वर्तमान में देखा जाए ये सबसे बड़ा नगर जो है ये कोलंबो है इसका। ठीक है, भारत का देखा जाए तो यहाँ पे पाक, यहाँ गल्फ ऑफ मन्नार है और यहाँ पे देखा जाए पाक बे है। ठीक है, पाक की खाड़ी है, इसके बारे में भी हम लोगों ने बात किया था। फ्रेंड यहाँ पे देखेंगे तो एक एडम ब्रिज है। ठीक है, एडम ब्रिज जिसे हम राम सेतु के नाम से जानते हैं या फिर राम पुल के नाम से जानते हैं। अगर आपने रामायण पढ़ा होगा तो आप इसके बारे में बेहतर इससे परिचित होंगे। ठीक है, यह पुल जो है फ्रेंड ये पंबन द्वीप पे है, पंबन द्वीप पे है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
और यह जो पुल है वो किसके किसके बीच के जो पम्बन द्वीप है जो वो फैला है श्रीलंका के उत्तर पश्चिमी तट, यहाँ पे देखिए, और तमिलनाडु और जो आपका मन्नार द्वीप के दक्षिण पूर्वी पर ये पूरी तरह से फैला हुआ है। तो ये एडम ब्रिज जो है वो जोड़ता है एक तरीके से भारत और श्रीलंका को, ठीक है, तमिलनाडु का जो दक्षिण पूर्वी वाला क्षेत्र है, ठीक है। बाकी अगर हम श्रीलंका की बात कर रहे हैं, हमने यहाँ की राजधानी को देख लिया और यहाँ की जो करेंसी है फ्रेंड वो है श्रीलंकी रुपया, ठीक है। श्रीलंकी रुपया जो है वो यहाँ की करेंसी है और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो ये हैं, देखिए महिंद्रा राजपक्षे जो है, महिंदा राजपक्षे यहाँ के राष्ट्र प्रधानमंत्री और इन्हीं के बड़े भाई यानी कि गोटबया राजपक्षे जो कि यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ये इनका नाम है, ठीक है। चलिए अब अगले प्रश्नों पे बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा दुनिया का पहला merchant share holding programme launch किया गया। मर्चेंट फ्रेंड व्यापारी होता है, तो व्यापारी शेयर होल्डिंग प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया ये दुनिया का पहला मर्चेंट शेयर होल्डिंग कि जो व्यापारी होगा वो उसका जिससे व्यापार उसका शेयर ले सकता है, ऐसा प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? सेबी के द्वारा, भारत पे के द्वारा, आरबीआई के द्वारा या फिर एचडीएफसी बैंक के द्वारा। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। भारत पे के द्वारा दुनिया का पहला merchant share holding programme launch किया गया है। आइए इसके बारे में देख लेते हैं फ्रेंड कि ये चीज़ क्या है। तो भारत पे ने अपने मर्चेंट पार्टनर्स के लिए दुनिया का पहला merchant share holding programme launch किया है, ठीक है। तो जब जो ये प्रोग्राम है, जैसे शेयर समझ रहे हैं फ्रेंड, जब भी आप किसी कंपनी का शेयर खरीदते हैं ना, तो शेयर खरीद लेने के बाद आप ना सिर्फ उस कंपनी के शेयर होल्डर बनते हैं, शेयर होल्डर बनने के बाद आपको ना सिर्फ उसका आर्थिक लाभ मिलता है, बल्कि देखा जाए तो उस कंपनी का भागीदारी भी आप बन जाते हैं। भागीदार बन जाएंगे तो उसकी प्रॉफिट एंड जितना उसका लॉस होगा सबके साथ सबका चीज़ें आप जो है सबको बराबर साझा करोगे, ठीक है। तो शेयर होल्डर बनने का ये सब फायदे होते हैं। ये कंपनी ये जो लक्ष्य रखा है इन्होंने, देखा जाए तो क्या है, तो यह हंड्रेड मिलियन डॉलर मूल्य का ये कार्यक्रम है जिसके तहत कंपनी जो है वो मर्चेंट ग्राहकों को भारत पे के इक्विटी शेयर खरीदने और भागीदार बनने का अवसर प्रदान कर रही है। तो जो भाग जो भारत पे है उसका जो इक्विटी है उसका शेयर आप खरीद सकते हैं और शेयर खरीदने के बाद ना सिर्फ आपको आर्थिक लाभ बल्कि आप उस कंपनी के भागीदार भी बन जाते हैं, ठीक है। इसके बारे में देखें तो जो कंपनी है वो 2024 तक सार्वजनिक लिस्टिंग की योजना बना रही है और सार्वजनिक लिस्टिंग मूल्य जो होगा वो एक मिलियन का लक्ष्य होगा, एक बिलियन का लक्ष्य रखा गया, ठीक है। भारत पे की बात करें फ्रेंड, भारत पे की स्थापना 2018 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर फ्रेंड जो है वो न्यू दिल्ली है, ठीक है। और यहाँ के जो सीईओ हैं वो है अश्नीर अश्नीर ग्रोवर, ठीक है। अश्नीर ग्रोवर जो है वो भारत पे के सीईओ हैं। चलिए और आगे अगले प्रश्नों पे बढ़ते हैं। किस देश ने भारत को एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली प्रदान करना शुरू कर दिया है?
रूस, अमेरिका, फ्रांस, इजराइल। तो करेक्ट आंसर is a, ठीक है। भारत ने देखा जाए, भारत ने रूस के साथ जो एस फोर हंड्रेड का खरीदने का जो समझौता फ्रेंड 2019 में किया था, जिसको इस वर्ष और यानी कि अब रूस के द्वारा एस फोर हंड्रेड जो वायु रक्षा प्रणाली है उसको प्रदान करना शुरू कर दिया गया है, कर दिया है। ये देखिए एस फोर हंड्रेड है, ठीक है फ्रेंड। ये एस फोर हंड्रेड की अगर बात करें तो ये लंबी दूरी से सरफेस टू एयर, ठीक है, सरफेस टू एयर, सतह से हवा में, सतह से हवा में मार करने वाली ये मिसाइल है और रूस की सबसे आधुनिक सशस्त्र प्रणालियों में से एक मानी जाती है, ठीक है। और इसे, इस प्रणाली से जो के मिलने से भारत की जो है मारक क्षमता और भी मजबूत हो जाएगी, जिसके बारे में अगर देखा जाए तो रूस ने भारत को एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ वायु रक्षा प्रणाली प्रदान करना शुरू कर दिया। ध्यान रखिएगा S four hundred surface to air missile है, इस बात से भूलेगा नहीं। इससे देखा जाए भारत की लंबी दूरी पर विरोधी लड़ाके विमानों और क्रूज मिसाइलों को मार गिराने की क्षमता में उल्लेखनीय सुधार होगा। भारत की मारक क्षमता जो है वो काफ़ी मजबूत होगी। और इसको देखिए तैनाती कहाँ किया जाएगा, एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ वायु रक्षा प्रणाली को पहली तैनाती जो की जाएगी वो पश्चिमी मोर्चे के पास की जाएगी, यानी कि जो भारत का पश्चिमी वाला क्षेत्र है, यानी कि जो पाकिस्तान से सीमा को साझा करते हैं, वहाँ पे पश्चिमी सीमा के करीब इसकी तैनाती होगी, जहाँ से जो भारत है वो पाकिस्तान के साथ साथ जो पश्चिमी और उत्तरी सीमाओं के दोनों हिस्से से जो खतरे होंगे उससे भारत जो है वो निपट सकेगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। आइए रूस के बारे में बात कर रहे हैं तो रूस का हम मैप देख लेते हैं फ्रेंड। ये है रूस। फ्रेंड रूस जो है वो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है और जो रूस जिसकी राजधानी फ्रेंड मास्को है ये यूरोप में है। रूस जो है फ्रेंड वो एशिया और यूरोप दोनों ही कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है और रूस की जो राजधानी जो मास्को है वो यूरोप में है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। यहाँ पे जो रूस अपनी जो सीमाएं साझा करता है, अगर यहाँ पे बात करें तो देख लीजिए नॉर्वे से करता है, फिनलैंड से करता है, एस्टोनिया से करता है, यहाँ से देखते चलिए नाम नहीं लिखा मैं बता दे रही हूँ, लताविया से करता है और लिथुआनिया से करता है, पोलैंड, बेलारूस, यूक्रेन, जॉर्जिया। और यहाँ से आप देखते चलिए तो यहाँ पे अजरबैजान है, कजाकिस्तान है, यहाँ से देख लीजिए मंगोलिया है, यहाँ से देख लीजिए चीन है, इन सबसे जो है और साथ ही साथ उत्तर कोरिया, नॉर्थ कोरिया से भी अपनी सीमा को साझा करता है, ठीक है। अगर हम रूस की बात कर रहे हैं, रूस जिसकी करेंसी फ्रेंड क्या है, रूबल, ठीक है, रूबल जो है वो यहाँ की करेंसी है। और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं देख लीजिए व्लादिमीर पुतिन जो है वो यहाँ के राष्ट्रपति, जो इनकी पिक्चर लगी हुई है। और ठीक इसके नीचे है मिखाइल मिशुस्टिन जो है वो यहाँ के देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है। चलिए काफ़ी देखा जाए इंपॉर्टेंट है रूस का भौगोलिक स्थिति, आप अच्छे से ध्यान देख लीजिएगा। यहाँ पे बताना पॉसिबल इतना नहीं है क्योंकि हम करंट की क्लास लेके चल रहे हैं, ना कि आपकी जियोग्राफी की क्लास ले चल रहे हैं, मैपिंग की, ठीक है। लेकिन फिर भी लोकेशन आपको बता दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में चर्चा में रहा कामो ओलेवा क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है कामो ओलेवा। तितली की प्रजाति है, द्वीप है, अर्थ उपग्रह है या फिर असम स्थित एक जिला है। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, ये जो चर्चा में रहा है कामो ओलेवा, ये एक अर्ध उपग्रह है, क्वासी सैटेलाइट है। तो इसके बारे में देखा जाए तो कामो ओलेवा एक अर्ध उपग्रह यानी कि क्वासी सैटेलाइट है, जिसे 2006 में वैज्ञानिकों ने हवाई द्वीप में स्थित पेन स्टार टेलीस्कोप से देखा था। हवाई द्वीप फ्रेंड अमेरिका का है, आपने देखा होगा, और यहाँ पे एक इनका टेलीस्कोप है जिसका नाम है पेन स्टार टेलीस्कोप। इसी टेलीस्कोप से वर्ष 2006 में कामो ओलेवा जो है इस अर्ध उपग्रह को देखा गया था। और इस अर्ध, अभी आपके दिमाग में ये आना चाहिए ना अर्ध उपग्रह क्या है, कौन से सैटेलाइट क्या है। तो ये देखा जाए ये जो उपग्रह होता है अर्ध उपग्रह, ये पृथ्वी के निकट अवस्थित वे पिंड होते हैं जो परिक्रमा तो सूर्य की करते हैं और फिर भी पृथ्वी के बहुत करीब होते हैं। ठीक है, तो इसी को क्वासी सैटेलाइट के नाम से जाना जाता है। और आपका जो भी चर्चा में रहा है क्वासी सैटेलाइट वो है कामो ओलेवा। ठीक है, अगले प्रश्नों पर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है 15 मई 2022 को वेटिकन द्वारा किसे संत की संत घोषित किया जाएगा? देख लीजिए, देवा सहायम पिल्लई, एकनाथ, तुकाराम या नरसी मेहता। ये लोग के अगर नाम देखें बी सी डी, तो फ्रेंड अगर आप लोगों ने मेडाइवल हिस्ट्री पढ़ा होगा और मध्यकालीन भारत में जब आप भक्ति आंदोलन पढ़ेंगे तो ये इन संतों के नाम आपको समझ में आएंगे। लेकिन हमारा आंसर है ये देवा सहायम पिल्लई को जो है 2022 15 मई को वेटिकन के द्वारा, वेटिकन सिटी आपको पता ही होगा इटली में है, और यहाँ पे देखा जाए जो कैथोलिक धर्म के जो पॉप रहते हैं वो यहीं पे रहते हैं। कमेंट बॉक्स में आप मुझे आंसर बताइए इस समय कौन है जिनसे मोदी जी जब जी ट्वेंटी के सम्मेलन के दौरान वो गए थे, ठीक है, जी ट्वेंटी सम्मेलन के दौरान जब वो इटली में गए थे तो किससे वो मिले थे, उनका नाम मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी इनके द्वारा वेटिकन के द्वारा संत जो है वो घोषित किया जाएगा। तो यहाँ पे देखा जाए 15 मई 2022 को वेटिकन के द्वारा देवा सहायम पिल्लई को संत घोषित किया जाएगा। ये देखिए इनकी पिक्चर लगी हुई है, किसका नाम है ये, देवा सहायम पिल्लई है। इनको देखा जाए संत की उपाधि पाने वाले यह पहले भारतीय आम व्यक्ति हैं। और कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए अन्य किसको भी हाल ही में संत की उपाधि दिया गया था, एक महिला थी उनको दिया गया था, ठीक है, उनका भी नाम आप मुझे बताइएगा, ठीक है। और इनके बारे में अगर हम बात करें ये इनके बारे में देवा साहेब पिल्लई का, तो इनका जन्म देख लीजिए एक हिंदू परिवार में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तमिलनाडु के कन्याकुमारी जिले में हुआ था। लेकिन आगे चल करके फ्रेंड इन्होंने ईसाई धर्म को स्वीकार लिया था और इन्होंने अपना नाम जो है 1745 में अपना नाम बदल करके लेजा रूस रख दिया था और ईसाई धर्म को अपना लिया था। और ऐसा माना जाता है फ्रेंड जब इन्होंने ईसाई धर्म को अपनाया तो जब इन्होंने ईसाई धर्म को अपनाया तो काफ़ी ज़्यादा इनको का, काफ़ी ज़्यादा कठोर उत्पीड़न के साथ इनका उत्पीड़न किया गया और इनको कारावास तक झेलना पड़ा। और अंत में जाएंगे जब आप 1752 में तो इनका इतना ज़्यादा विरोध हुआ था कि इनको इनको हत्या इनकी कर दी गई थी। तो ये सब कुछ चीज़ों में ध्यान में रखते हुए इनके जो इस तरह का रुझान रहा है तो संत है, इनको संत की उपाधि दी जा रही है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा अपने आप में। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं कि लंदन की प्रसिद्ध नदी, किस नदी में हाल ही में स्वास्थ्य जांच के दौरान सी हॉर्स, सील, ईल और शार्क पाई गई है? वोल्गा, टेम्स, पो नदी, राइन नदी। तो correct answer is B, Thames नदी में अभी हाल ही में सी हॉर्स, सील, ईल और शार्क पाई गई है और ये एक संकेतक है नदी के अच्छे स्वास्थ्य का, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए हाल के सर्वेक्षण के मुताबिक लंदन की मशहूर नदी टेम्स में सी हॉर्स, इल, शिल और शार्क की उपस्थिति पाई गई है। जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा किए गए यह सर्वेक्षण इस नदी के बेहतर स्वास्थ्य को प्रदर्शित करते हैं। गौरतलब है कि वर्ष 1975 में इस नदी को जैविक रूप से मृत घोषित किया गया था। बताइए टेम्स नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है, आप हमें बताइए कमेंट बॉक्स में, ठीक है, टेम्स नदी के बारे में। और यूरोप की नदियों के बारे में देख लीजिएगा, जैसे कि फ्रांस का कैपिटल जो है पेरिस, वो किस नदी पे है, जर्मनी का है बर्लिन, वो किस नदी पे है, ये सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। थोड़ा सा ध्यान से मैपिंग कर लीजिएगा क्योंकि यही सबसे प्रश्नों के ज़्यादा बनने की संभावना होती है। तो टेम्स की बात करें तो इसे हम आइसिस नदी के भी रूप में जानते हैं और यह देखा जाए टेम्स जो है सेवर्न नदी के बाद ब्रिटेन की दूसरी सबसे लंबी नदी है। बात अगर हम लोग ब्रिटेन की कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा अपने पे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ब्रिटेन में हाल ही में देखा जाए तो कोप 26 का आयोजन किया गया था। कहाँ पे किया गया था? ग्लासगो में किया गया था। बार बार मैं आपको रिपीट इसलिए करती हूँ कि याद हो जाए, ठीक है। कोप 27 का, कोप 26 का, कोप 27 का कहाँ पे होने वाला है? 27 इसराइल में होने वाला, सॉरी आपका मिस्र में होने वाला है। उसके बाद का कहाँ पे होना है? यूएई में होने वाला है। ये सारी चीज़ें याद कर लीजिए आप। ये देखिए ब्रिटेन का मैप है और फ्रेंड यहाँ पे आप मुझे बताइए कि यहाँ पे देखिए हम लोगों ने चर्चा भी किया था कि यहाँ पे एक स्ट्रेट है, स्ट्रेट ऑफ डोवर है, ठीक है, जो कि फ्रांस और किसको जोड़ता है? ब्रिटेन को जोड़ता है। ब्रिटेन की राजधानी देख लीजिए फ्रेंड, यहाँ पे लंदन है, ठीक है। और ये आपका मैप ध्यान रखिएगा, यहाँ नॉर्थ सी है और यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इंग्लिश चैनल है जो कि नॉर्थ सी को किससे जोड़ता है, ये भी सारी चीज़ें देख लीजिएगा, ठीक है। ब्रिटेन की अगर बात करते हैं, ब्रिटेन जिसकी राजधानी फ्रेंड लंदन है, वो उसकी करेंसी फ्रेंड क्या है? पाउंड स्टर्लिंग जो है वो यहाँ की करेंसी है। और यहाँ के जो पीएम देख लीजिए, प्राइम मिनिस्टर कौन है, वो है बोरिस जॉनसन जो है वो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ये इनका फेस है, ठीक है। अगले प्रश्नों पे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा न्यूट्रिशन स्मार्ट विलेज पहल शुरू किया जा रहा है? किसके द्वारा किया जा रहा है? स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय, गृह मंत्रालय, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा न्यूट्रिशन स्मार्ट विलेज पहल जो है वो शुरू किया गया है। तो कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा पोषण अभियान को मजबूत करने के लिए न्यूट्रिशन स्मार्ट विलेज पर एक कार्यक्रम लॉन्च किया गया। आप मुझे बताइए पोषण अभियान की शुरुआत कब की गई थी? पोषण अभियान जो सप्ताह मनाया गया था वो किस डेट से लेकर के मनाया गया था? पोषण अभियान जो माह है वो क्या है? ठीक है, किस मंत्रालय की पहल थी? आप सब मुझे पोषण अभियान के बारे में जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। ठीक है, बात करें इसके बारे में, इस पहल के बारे में, न्यूट्रिशन स्मार्ट विलेज पहल के बारे में जो कि कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ये आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में इस पहल का उद्देश्य क्या है? कृषि में महिलाओं पर अखिल भारतीय समन्वित अनुसंधान परियोजना all India coordinated research project on women in agriculture के नेटवर्क के माध्यम से पूरे भारत में 75 गांवों तक पहुंचना है। बेसिकली इसका जो उद्देश्य है फ्रेंड, अगर बात करें स्मार्ट न्यूट्रिशन विलेज का, तो ये जो है ग्रामीण क्षेत्रों में पोषण संबंधित जागरूकता को फैलाने के लिए इस अभियान की शुरुआत की गई है। कुपोषण को दूर करने के लिए स्थानीय नुस्खों का उपयोग किया जाए, इसके प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए, साथ ही साथ पोषण के प्रति जो संवेदनशील कृषि है उसको लागू करने के लिए, लोगों को प्रेरित करने के लिए जो है ये आपका न्यूट्रिशन स्मार्ट विलेज जो है प्रोग्राम वो लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अगला है, संयुक्त राष्ट्र शांति प्रमुख ने किस महाद्वीप में स्थित साहेल क्षेत्र में संकट के बारे में चेतावनी दिया है? ये क्षेत्र है, यहाँ पे संकट है, इसको लेकर के संयुक्त राष्ट्र शांति प्रमुख ने चेतावनी दिया है। और ये साहिल क्षेत्र है वो किस महाद्वीप में स्थित है? Most important, Europe, Africa, America, Asia. Correct answer is B, Africa में साहिल क्षेत्र जो है वो स्थित है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्थिति गंभीर बनी हुई है, जिसको लेकर के संयुक्त राष्ट्र शांति प्रमुख ने चेतावनी दिया है। तो संयुक्त राष्ट्र शांति प्रमुख, संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षा प्रमुख ने अफ्रीका के साहेल क्षेत्र, साहेल रीजन में संकट के बारे में चेतावनी दिया है। उन्होंने बताया कि यहाँ पे जो बच्चों के लिए स्कूल की पहुँच कम हो रही है, यानी कि जो बच्चे हैं वो स्कूल नहीं जा रहे हैं, लोगों को प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल की कमी के बारे में लोगों को चेतावनी दिया। और इसी के साथ साथ चूंकि यहाँ का क्षेत्र इतना गंभीर ऐसे ऐसे संकटों से गुजर रहा है जिसके वजह से यहाँ लाखों लोग जो हैं वो विस्थापित हुए हैं। इन सबको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे जो चेतावनी दी गई है किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र शांति सुरक्षा प्रमुख के द्वारा। और फ्रेंड एक ग्रुप है जिसका नाम है जी फाइव, ये एक साहिल बल है, ठीक है, इसको आमंत्रित किया है बैठक में, बैठक बुलाई गई है किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के द्वारा एक बैठक बुलाई गई है। उस बैठक में जी फाइव साहिल बल को आमंत्रित किया, बुलाया गया है कि इस क्षेत्र से संबंधित जो समस्याएं हैं उस पर चर्चा करने के लिए। बात कर लें, हमारे लिए इंपॉर्टेंट जी फाइव हो जाता है। जी फाइव की बात करें तो ये 2017 में इसका गठन किया गया था। किनके लिए किया गया था? जो साहिल जो क्षेत्र है उन क्षेत्र में आतंकवादी खतरों से लड़ने के लिए 2017 में जी फाइव ग्रुप बना। किन देशों के द्वारा? ये पांच अफ्रीकी देशों के द्वारा, जो कि कौन कौन है? चाड है, माली है, बुर्किना फासो है, नाइजर है और ये आपका मैरिटोनिया है, ठीक है, इनके द्वारा मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब ये देखिए साहिल रीजन है जो कि अफ्रीका में, फ्रेंड आप आराम से देखेंगे तो साहिल क्षेत्र जो सहारा रेगिस्तान है उसी के पास फैला हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए, स्टार्ट करिए कौन कौन से राज्य जो क्षेत्र है इसमें शामिल है। सबसे पहले सेनेगल है, ऊपर से देखेंगे तो फिर आपको मॉरिटानिया है, फिर माली है, यहाँ से देखेंगे तो बुर्किना फासो है, नाइजर है, नाइजीरिया में चाड भी है, सूडान में ध्यान रखिएगा साउथ सूडान नहीं शामिल है, सूडान शामिल है, ठीक है, साउथ सूडान, और इसी के साथ साथ इरिट्रिया, ठीक है, इरिट्रिया जिसको लेकर के अभी हम लोग कुछ दिन पहले भी बात किए थे। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि इरिट्रिया और इथोपिया के बीच में एक क्षेत्र है जो विवाद का कारण बना हुआ है, जिसको लेकर के अमेरिका ने इनको सहायता, इथोपिया को किसी तरह की सहायता, आर्थिक सहायता देने से मना कर दिया था। ये क्षेत्र बताइए, उस, उस क्षेत्र का क्या नाम है जिसको लेकर के इरिट्रिया और इथोपिया के बीच में विवाद है, ठीक है। चलिए मैं देखती हूँ कितना आप लोग अवेयर हैं, कितना आप चीज़ों को पढ़ रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्नों पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि पृथ्वी की कक्षा में उपग्रहों से जुड़ने के लिए किस कंपनी ने नई छोटी डिश लॉन्च की है? स्पेसएक्स, नासा, इसरो, जाक्सा। तो correct answer is A. SpaceX के द्वारा एक जो है पृथ्वी की कक्षा में उपग्रहों को जोड़ने के लिए नई छोटी डिश लॉन्च की गई है। तो स्पेस एक्स के सीईओ एलन मस्क हैं, इनके इनकी जो उपग्रह इंटरनेट सेवा स्टारलिंक ने निम्न पृथ्वी की कक्षा में उपग्रह तारामंडल से जुड़ने के लिए एक नया छोटा और आयताकार डिश लॉन्च किया है। यह एक सर्कुलर डिश है, जो सर्कुलर डिश की तुलना में पतला और हल्का वजन वाला विकल्प है, जिसे स्टारलिंक बीटा यूजर्स पिछले एक साल से परीक्षण कर रहे हैं। मेनली आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है, स्पेसएक्स के द्वारा पृथ्वी की कक्षा उपग्रहों से जुड़ने के लिए एक छोटी सी डिश लॉन्च की गई है, ठीक है। अगले प्रश्नों पे जाने से पहले थोड़ा सा और भी देख लेते हैं कि स्टारलिंक स्पेसएक्स एक सैटेलाइट इंटरनेट प्रोजेक्ट है। हम स्टार स्टारलिंक के बारे में बात कर रहे हैं और जिसे ज़मीन पर लोगों को ब्रॉडबैंड इंटरनेट कवरेज प्रदान करने के लिए 12,000 उपग्रहों को निम्न पृथ्वी कक्षा में लॉन्च करने के उद्देश्य से लॉन्च किया गया था। तो ये जो स्टारलिंक जो स्पेसएक्स है का सैटेलाइट जो इंटरनेट प्रोजेक्ट है, ये एक तरीके से लोगों को ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए है और इसके लिए 12,000 उपग्रहों को निम्न कक्षा में लॉन्च करने के उद्देश्य से लॉन्च किया गया था, ठीक है। अगला है संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट का सदस्य बनने वाली पहली भारतीय दोपहिया कंपनी कौन सी है? Tata Motors, Eicher Motors, Hindustan Motors या फिर TVS Motors. Correct answer is D. TVS Motors जो है वो संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट का सदस्य बनने वाली पहली भारतीय दोपहिया कंपनी है और टीवीएस मोटर कंपनी जो है वो संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट यूएनजीएस, यूएनजीसी में शामिल होने हो गई है और जो दुनिया की सबसे बड़ी स्वैच्छिक कारपोरेट स्थिरता पहल है। टीवीएस मोटर यूएनजीसी में शामिल होने वाली पहली भारतीय दोपहिया और तिपहिया निर्माता कंपनी बन गई है।
तो इस तरीके से था आज का हमारा MCQs. मैंने आपसे छोटे छोटे दो तीन क्वेश्चंस किए, उम्मीद करती हूँ आप कुछ नहीं तो एक आंसर तो ज़रूर मुझे रिप्लाई करेंगे। बाकी बात अगर मैं शमशेर जी की करूँ और सौरभ जी, ये तो रेगुलर हैं, ठीक है, इन लोगों ने मुझे हमेशा सारे क्वेश्चनों के उत्तर दिया, मैं बहुत इनसे मोटिवेट रहती हूँ, ठीक है। आप लोग भी ऐसे ही आंसर करो, धीरे धीरे आप लोग भी करने लगोगे, ठीक है। ज्योति जी बहुत अच्छा आंसर करती हैं, डेली करती हैं वो भी आंसर, मैं उनके आंसर्स को देखती हूँ। और हाँ, अगर कभी मुझे कमेंट बॉक्स में आप लोग के आंसर देखने में लेट हो जाता है फ्रेंड, तो उसके लिए मुझे माफ़ करना, मैं आपके आंसर ज़रूर देखती हूँ, मुझे वक्त नहीं मिल पाता है कभी कभी रिप्लाई करने का, लेकिन मैं टाइम निकाल करके ज़रूर आप लोग का रिप्लाई करती हूँ, ठीक है। तो अगर मैं किसी दिन नहीं रिप्लाई कर पाई तो ये मत सोचना आप कि मैंने रिप्लाई नहीं की, मैंने देखा नहीं, मैं डेली देखती हूँ। हाँ, थोड़ा सा टाइम का वो रहता है, शॉर्टेज रहती है, इसलिए कभी मैं रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ, तो उसके लिए मुझे माफ़ करना, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं और अब फैक्ट्स ऑफ द डे पे आते हैं। फैक्ट्स ऑफ द डे में हमारा सबसे पहला फैक्ट है कि केसरे हिंद तितली को राज्य तितली के रूप में मंजूरी दी किस राज्य ने? अरुणाचल प्रदेश ने दिया। ये देखिए केसरे हिंद तितली, कलर से ही पता चल रहा है ना, केसरे हिंद टाइप का कलर आ रहा है, कितनी प्यारी लग रही है ये। तो इस तितली को तितली का राज्य तितली का दर्जा मंजूरी दिया है अरुणाचल प्रदेश ने, ठीक है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? प्रधानमंत्री ने हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया है, उनका नाम रखा है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन, जो कि भोपाल में भी हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा किया था, भोपाल में है। और यह देश का पहला जो है विश्व स्तरीय रेलवे स्टेशन का था, जिसका उद्घाटन 15 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के ही द्वारा इस हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया। क्या कर दिया गया? रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2021 का उद्घाटन किया। कहाँ किया? प्रगति मैदान में किया। कहाँ पे है ये? दिल्ली में है, ठीक है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रेम या प्रेम दिवस नहीं था, या प्रेस दिवस होना चाहिए था, ठीक है, तो इसको करेक्ट कर लेना। तो राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया गया, कब मनाया गया? 16 नवंबर को मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया गया, कब मनाया गया? 16 नवंबर को मनाया गया। पाँच साल के कार्यकाल के लिए अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग के लिए चुने गए, कौन चुने गए? प्रोफेसर बिमल पटेल चुने गए। मोस्ट इंपॉर्टेंट नियुक्तियों में पूछ सकता है ये, अंतर्राष्ट्रीय है क्योंकि ये नियुक्ति अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग के लिए पाँच वर्षों के लिए चुने हैं प्रोफेसर बिमल पटेल। जून 2022 में पहली विश्व योगासन चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा, कौन करेगा? भारत करेगा। योगा दिवस कब मनाया जाता है? प्लीज कमेंट बॉक्स में आंसर करिए, योगा दिवस कब मनाया जाता है? विश्व योगा दिवस। अगला है पुस्तक है जिसका नाम है फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट, उसके लेखक कौन है फ्रेंड? डॉक्टर अजय कुमार है। अपनी पुस्तक दिल्ली ए सोली लोकी के लिए जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2021 प्राप्त किया, किसने किया? मलयालम लेखक लेखक हैं एम मुकुंद ने किया, ठीक है।
विख्यात हिंदी साहित्यकार और महाभोज तथा अपनी बंटी जैसी प्रसिद्ध साहित्य कृतियों की रचनाकार जिनका 90 वर्ष में 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, क्या नाम है? मन्नू भंडारी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो ये थे हमारे टेन फैक्ट्स ऑफ the day. अब आ जाते हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल पे। उत्तर प्रदेश स्पेशल में हमारा सबसे स्पेशल है कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आयोजित बत्तीसवें हुनर हाट का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? मनसुख मांडविया के द्वारा किया गया। ठीक है, ये बत्तीसवां हुनर हाट कहाँ पे हो रहा है? ये हो रहा है लखनऊ में हो रहा है, उत्तर प्रदेश की राजधानी में हो रहा है। देश का पहला भारतीय विरासत स्थान स्थापित किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा? नोएडा में किया जाएगा। भारत की पहली three G W H lithium ion battery factory स्थापित की जाएगी, कहाँ की जाएगी? ग्रेटर नोएडा में किया जाएगा। देखिए कमेंट बॉक्स में ना ऑप्शन जब आप क्वेश्चंस लगाते हैं तो नोएडा भी दे देगा, ग्रेटर नोएडा भी दे देगा, तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। अगर बात पूछ रहा है कि देश का पहला विरासत स्थल, भारतीय विरासत स्थल है, तो ध्यान रखिएगा नोएडा है, ग्रेटर नोएडा नहीं आएगा, ऑप्शन लगा नहीं आना, इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना। वही बात करें हाल ही में जारी Google university search engine ranking में आईआईटी कानपुर को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है देश में। ठीक है, यूपी का गांव है जिसे इको टूरिज्म का केंद्र बनाया जाएगा, किसे बनाया जाएगा? बलई गांव को बनाया जाएगा जो कि बहराइच में है। ठीक है, तो फ्रेंड इस तरीके से था आज का हमारा current affairs. फ्रेंड आप लोगों को एक नोटिस देना है मुझे कि अब मैं current affairs की जगह पे आप लोगों को कुछ दिन में current affairs रोकूंगी और उसकी जगह मैं आर ओ का R O A R O R O A R O का रिवीजन सेशन स्टार्ट कर रही हूँ। ठीक है, डेली जो आपका एक साल से लेकर के लास्ट दिसंबर से लेकर के इस एक साल तक का, नवंबर तक का पूरा current affairs मैं रिवीजन कराऊंगी आप लोग का। तो इसके लिए हम अभी थोड़े दिन के लिए अपना current affairs जो है वो रोकेंगे। ठीक है, बाकी मैं आपको जो अभी डेली चल रहा है उसका मैं एक ही साथ वीडियोस ला करके आपको पढ़ा दूंगी। आप ये मत सोचना कि आपकी कोई भी चीज़ छूटेगी, नहीं छूटने दूंगी, चाहे कुछ हो जाए, आपके लिए जितना मेहनत करना पड़ेगा किया जाएगा। ठीक है, तो अब मैं RO/ARO का करंट जो है रिविजन सेशन स्टार्ट कर रहे हैं हम, तो इसी टाइम पे किया जाएगा जो हमारा मॉर्निंग का टाइम चल रहा है, ताकि आप लोगों का समय बचे, आप मॉर्निंग में अपना रिवीजन कर ले, बाकी अदर सब्जेक्ट्स पे ताकि ध्यान दे सके। ठीक है, बाकी डेली जो current affairs हम डिस्कस करते हैं उसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, आप वहाँ पे जाइए और Dcodeexam को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको डिकोड से संबंधित जितने भी वीडियोस हैं, जितने भी लेक्चर्स हैं, उससे संबंधित सारे नोटिफिकेशन और साथ ही साथ पीडीएफ वहाँ पे आपको मिल सके और आप अपना रिवीजन कर सकें। बाकी अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye, have a good day.